हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ixamBee में। सो गाइज, आज है 4 मई और 4 मई के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो कि current affairs के, वो मैं आप सभी के लिए लेके आया हूँ। आज कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज है, मतलब जहाँ पे आप देखोगे आपको, अ, जिम्बाब्वे ने यहाँ पे नई करेंसी को यहाँ पे क्या करा है, इंट्रोड्यूस करा है। ऐसा करके आपको कुछ, अ, इंपॉर्टेंट मिलेंगे जो कि इंपॉर्टेंट हैं, मतलब कि एग्जाम में यही सब आता है, वो सब आप लोग को देखना है। तो पहला क्वेश्चन मैं आप लोग को बताता हूँ, यूनाइटेड नेशन का पहला international conference on digital public infrastructure DPI की पहली इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस का मतलब है पहली अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन किस देश के नेतृत्व में आयोजित किया गया, यानी कि किस देश ने इसको लीडरशिप यानी कि लीडर किया, किस देश के अंडर में हुआ ये। हालांकि ये जो मीटिंग है ये होती है न्यूयॉर्क में, ओके, लेकिन इसकी अध्यक्षता जो इस कॉन्फ्रेंस की हेड जो हेड था वो इंडिया था, ये आपको यहाँ पे ध्यान देना है, इसीलिए ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। ये देखेंगे आप अमिताभ कांत को। अमिताभ कांत ना जी ट्वेंटी के शेरपा भी थे, ये भी आप लोगों ने ध्यान देना है, ये जी ट्वेंटी के शेरपा भी थे और ये इस टाइम पे इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे थे यूनाइटेड नेशन की डीपीआई की बैठक में। अगर मैं बात करता हूँ यूएसए का, यूएसए का नाम आया, न्यूयॉर्क का नाम आया। न्यूयॉर्क आपको किस नदी के किनारे मिलेगा, तो आप बता देना सर जी ये हडसन नदी के किनारे है। कभी अगर आपसे पूछेगा यूएसए में कितने स्टेट्स हैं तो आप बोल देना सर टोटल 50 स्टेट्स हैं, ओके। कभी आपसे पूछेगा कि रॉकीज माउंटेन्स कहाँ पर है तो आप बोल देना सर वो यूएसए से होते हुए मैक्सिको से होते हुए जाते हैं, तो ये भी आप लोगों को यहाँ पे याद रखना है, ओके। यूएसए की कैपिटल कभी अगर आपसे पूछते हैं तो वो है वॉशिंगटन डीसी, ओके, ये भी आप लोग को यहाँ पे ध्यान देना है। चलिए पहला दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी कंपनी ने रिसेंटली साइन किया है एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, किसके साथ, नगर निगम हरिद्वार के साथ, ताकि वो वेस्ट टू एनर्जी प्लांट को स्टैब्लिश कर पाए हरिद्वार में। और हरिद्वार आपको पता है ऐसा एरिया है भारत का जहां पे आपको बहुत ही ज्यादा रिलीजियस, रिलीजियस टूरिज्म देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पे गंगा बहती है और गंगा में लोग नहाने आते हैं, ओके। तो ये किसके साथ में हुआ है, ये हुआ है T S D C I L और U J V N L limited ने। इन्होंने बोला है कि हम वेस्ट जो भी हम यहाँ से उठाएंगे उसको हम ग्रीन एनर्जी में कन्वर्ट करेंगे और उसके लिए हम एक प्लांट स्टैब्लिश करना चाहते हैं, तो ये दोनों कंपनी मिलकर इसको स्टैब्लिश करेगी। चलिए हम लोग जानते हैं, आप ये देखोगे उत्तराखंड, ये देखोगे आप इंडिया, इंडिया के नॉर्दर्न पार्ट में जो कि पार्ट है कहाँ का, नेपाल से मिलता जुलता और चाइना से मिलता जुलता और हिमाचल के सराउंडिंग के बीच में अगर आप देखोगे तो आपको मिलेगा एक उत्तराखंड राज्य, जहां से मैं ये वीडियो ही बना रहा हूं और जहां का मैं रहने वाला भी हूं। तेरह राज्य आपको, तेरह डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, राज्य नहीं, डिस्ट्रिक्ट आपको देखने को मिलेंगे। 9 नवंबर 2000 में उत्तर प्रदेश के 13 राज्यों को काटकर उत्तराखंड बनाया गया था। ये रहा आपका यहाँ पे देहरादून जो कि इसकी कैपिटल है। ओके, ये चीज को आपने यहाँ पे ध्यान देना है। और हरिद्वार अपने आप में एक डिस्ट्रिक्ट है, किसका? उत्तराखंड का। अब हरिद्वार में आप देख रहे हो ये गंगा है जो यहाँ से बहती है जाती हुए उत्तर प्रदेश में, और यहीं पे आपको मिलेगा बहुत बड़ा यहाँ पे टूरिज्म सेंटर है जो कि ये हर की पौड़ी, जहाँ पे आपको गंगा नदी मिलती है, वहाँ पे लोग नहाते हैं और बहुत सारी मान्यताएं भी हैं। ओके, गंगा नदी की बात होती है तो गंगा नदी की कुल लंबाई 2550 किलोमीटर है। गंगा नदी जब एंटर कर जाती है बांग्लादेश में तो आप इसे क्या बोलोगे? तो आप इसे बोलोगे पद्मा रिवर। ओके, गंगा नदी निकलती कहाँ से? कहीं से नहीं निकलती है, लेकिन बोला जाता है कि ये गौमुख से इसकी मेन स्ट्रीम निकलती है जिसे हम बोलते हैं गंगोत्री, और ये आकर कहाँ पे मिलती है? देवप्रयाग में अलकनंदा से मिलती है। तो जब देवप्रयाग में अलकनंदा से मिलती है तो ये तब जानी जाती है गंगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, उस पर्सनैलिटी का नाम बताओ जिसने, मतलब एशिया की पर्सनैलिटी है, जिसने recently thirty fifth Goldman environmental prize 2024 का जीता है। ठीक है, तो किसने जीता है ये चीज आप लोगों को ध्यान में होनी चाहिए, ये एग्जाम में कई बार आती भी है और आप लोगों ने देखा भी होगा, है ना। तो ये कौन है? आलोक शुक्ला जी हैं। ओके, आलोक शुक्ला को छत्तीसगढ़ बचाओ आंदोलन के लीडर के रूप में देखा जाता है। ओके, इसीलिए इनको गोल्डमैन एनवायरमेंटल प्राइज दिया गया। और सबसे इंपॉर्टेंट मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे, ये जो गोल्डमैन एनवायरमेंटल प्राइज है ना, इसको हम लोग ग्रीन नोबेल भी कहते हैं, ग्रीन नोबेल प्राइज, समझ में आ गया? ग्रीन नोबेल प्राइज भी इसी को बोलते हैं, इसका दूसरा नाम यही है। Okay, when was the satellite technology day, यानी कि जो हमारी सैटेलाइट टेक्नोलॉजी डे है 2024 की, हमने कब पूरे भारत में इसको मनाया? तो ये कौन सा है? ये है आपका उन्नीस अप्रैल। 19 अप्रैल क्यों इंपॉर्टेंट है? 19 अप्रैल 1975 को भारत का पहला जो सैटेलाइट है आपको ये देखने को मिल जाएगा, जो कि क्या है, ये देख रहा है आपको, 19 अप्रैल 1975 में हमने अपना पहला सैटेलाइट जिसे हम बोलते हैं आर्यभट्ट, इसको लॉन्च किया था। समझ में आ गया कहाँ से लॉन्च किया था? हमने सोवियत रशिया की हेल्प ली थी और कपुस्तिन यार इनका एक तरीके से लॉन्च व्हीकल था, उसमें हमने भेजा था। 360 केजी का है, ओके, 1.4 मीटर का था, 4.6 फीट का था डायमीटर में। इसरो ने इसको बिल्ड किया था ताकि ये एक्सरे एस्ट्रोनॉमी में हेल्प कर पाए, एरोनॉमिक्स में और सोलर फिजिक्स में।
अब यहाँ पे क्या होता है, पावर का इसमें फेलियर हो जाता है। चार दिन बाद ही एक्सपेरिमेंट क्या हो जाता है, हमको इसे रोकना पड़ता है, मतलब ये खत्म हो जाता है। और ये पाँच दिनों के बाद भारत के कंट्रोल से बाहर हो जाता है जब ये एंटर करता है। उसके बाद ये अर्थ के एटमॉस्फेयर में आके जल जाता है 1992 में। ये आपको यहाँ पे ध्यान देना है। ओके, अगला देखो, जर्मिया मनाली मैनीली बोलते हैं इनको, रिसेंटली अपॉइंट किया गया है एज अ प्राइम मिनिस्टर। कौन सी कंट्री के हैं? अब ये जो प्राइम मिनिस्टर बने हैं ये है प्रो चाइना। समझ में आ गया? प्रो चाइना का मतलब क्या है? जो चाइना को सपोर्ट करते हैं। जैसे कि आपको चाइना के सपोर्ट में कौन मिलेंगे? मालदीव मिलेगा। हालांकि हाल ही इसने भारत से दुश्मनी ली है। तो मोहम्मद मुइज्जू, मोहम्मद मुइज्जू क्या है? ये प्रेसिडेंट, ये है प्रो चाइना। सोलोमन आइलैंड ये आपको मिलेगा इस, अ, किसके ऊपर? ऑस्ट्रेलिया के ऊपर। तो ये आपका उत्तर है। इसी के ये क्या बने हैं यहाँ पर? प्राइम मिनिस्टर बने हैं और ये भी प्रो चाइना है। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत डर लग रहा है किसको? वर्ल्ड को, वेस्टर्न वर्ल्ड को, कि सोलोमन आइलैंड में अगर चाइना ने इनको इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए लोन दिया और ये चुका नहीं पाए तो यहाँ पर ये एक मिलिट्री बेस खोल देंगे। तो ये है सोलोमन आइलैंड, ये है आपका ऑस्ट्रेलिया। सोलोमन आइलैंड आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया बहुत इंपॉर्टेंट है। ये है ऊपर पपुआ न्यू गिनी, ये है नीचे कौन सा? ये है नीचे तस्मानिया। समझ में आ गया? अब आपको पता है दो स्थल खंडों के बीच में अगर कोई पानी का पैसेज होता है तो उसे हम बोलते हैं स्ट्रेट। तो दो स्ट्रेट यहाँ पे पड़ते हैं, एक नीचे और एक ऊपर, ठीक है। नीचे वाले स्ट्रेट को हम लोग बोलते हैं बास स्ट्रेट, जो कि अलग करता है ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को। ऊपर वाले स्ट्रेट को हम लोग बोलते हैं टॉरेस स्ट्रेट, टॉरेस स्ट्रेट जो कि अलग करता है पपुआ न्यू गिनी और ऑस्ट्रेलिया को। अगर मैं बात करूं कौन सा सी अलग करता है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को, तो आप क्या बोलोगे? सिंपली आप बोलोगे तस्मान, तस्मान सी। ओके, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ऑस्ट्रेलिया में आपको छह प्रांत मिलेंगे। ओके, ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबेरा है या नहीं है? तो ये है कैनबेरा। बहुत से लोग सिडनी समझते हैं, कैनबेरा है। इनकी 70 से 80% जनसंख्या वो आपको इसी एरिया में देखने को मिलेगी। यहाँ वाला जो एरिया है इनका, ये पूरा का पूरा क्या है? डेजर्ट वाला एरिया है। पर्थ फिर भी ठीक है, ये वाला एरिया आपको डेजर्ट वाला एरिया देखने को मिलेगा। ग्रेट बैरियर रीफ, सबसे बड़े रीफ, कोरल रीफ, 2500 किलोमीटर लंबे वो आपको मिलेंगे ऑस्ट्रेलिया से जुड़ते हुए। कहाँ पे? नॉर्थ ईस्ट वाले क्षेत्र पर। ओके, चलो अगला। रिसेंटली किस कंट्री, किस कंट्री ने अपनी नई मुद्रा, नई करेंसी को लॉन्च किया है? तो वो कौन सी है? वो है जिम्बाब्वे। ये जिम्बाब्वे कहाँ पड़ता है? तो ये जिम्बाब्वे पड़ता है अफ्रीका में, अफ्रीकन कंट्री है। ये आपको यहाँ पे मिलेगा, ठीक है, जिम्बाब्वे। जिम्बाब्वे की जो नई करेंसी है ना, वो क्या है, कभी आपसे एग्जाम में पूछेगा तो आप बोल देना सर वो जिग है। जिग नई करेंसी इन्होंने लॉन्च करी है। ओके, एनपीसीआई ने जो इंटरनेशनल पेमेंट लिमिटेड है, मतलब जो एनपीसीआई हमारा national payment corporation of India का इंटरनेशनल पेमेंट लिमिटेड है, इन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया है कौन सी अफ्रीकन कंट्री के साथ, ताकि वहां पर हम लोग यूपीआई की सर्विसेज को चला पाएं। तो किसके साथ में करा है हमने? हमने करा है नामीबिया के साथ में। ओके, अब नामीबिया में भी आपको यूपीआई के सर्विसेज देखने को मिलेगी। नामीबिया अफ्रीका का एक कंट्री है जो कि एक कोस्टल कंट्री है। क्या क्वेश्चन आता है नामीबिया से, मैं आपको बताता हूं। कभी आपसे पूछते हैं स्केलेटन कोस्ट किस कंट्री के कोस्ट को कहते हैं, तो आप बोल देना सर वो नमीबिया के कोस्ट को कहते हैं। ओके, नमीबिया बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नमीबिया की राजधानी कई बार एग्जाम में आती है, तो विंधोक क्या है? यह है विंधोक, यह है नमीबिया की राजधानी। ऑरेंज रिवर भी बहती है यहाँ से, ये भी आप लोग ध्यान देना। ओके, चलो अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे हम लोग कब सेलिब्रेट करते हैं? उससे पहले मैं आपको बता देता हूं यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम की इंडेक्स आती है, इसमें यह दिखाया जाता है कि हमारे देश का मीडिया कितना स्वतंत्र है। तो यहाँ पे 2023 में बहुत ही निराशाजनक स्थिति भारत की रही। यहाँ पे मुझे थोड़ा बहुत इनकी जो एक तरीके से मैं बोल सकता हूँ जो इनकी रिसर्च है उस पर थोड़ा शक हुआ, क्योंकि अफगानिस्तान हमसे ऊपर है, ये कैसे हो सकता है? मतलब अफगानिस्तान से तो हम नीचे नहीं हो सकते ना, पाकिस्तान से नीचे तो नहीं हो सकते ना हम। इवन अफगानिस्तान में तो डिक्टेटरशिप आप बोल सकते हो, एरिस्टोक्रेसी है या फिर कुछ, मतलब डेमोक्रेसी तो यहाँ पे है ही नहीं। एटलीस्ट इंडिया में डेमोक्रेसी तो है, एटलीस्ट पाकिस्तान में तो आप देख रहे हो कि इमरान खान आपको जेल में मिलेगा, ओके, लेकिन फिर भी इंडिया पाकिस्तान अफगानिस्तान से पीछे, फिलिस्तीन से भी पीछे है। मतलब आप समझ सकते हो फिलिस्तीन को ये कंट्री मानते हैं, ओके। रशिया चाइना क्या है, नॉर्थ कोरिया हमसे भी नीचे है। आप समझ सकते हो कि ये इन कंट्री को, पाकिस्तान को हमसे ऊपर बोलना, अफगानिस्तान को हमसे ऊपर बोलना प्रेस फ्रीडम में, ये इनकी रिपोर्ट को मैं सिरे से खारिज करता हूँ। तो भारत का रैंक जो था वो था 161, समझ में आ गया आपको, 180 कंट्रीज में, ओके, समझ में आ गया, 161 है, 150 था कब, 2022 में, और 161 और घट गया, कब हुआ, 2023 में। रिसेंटली इंडियन आर्मी ने <clears throat> इंडियन आर्मी की एक पुलिन, पुनीत बलान ग्रुप के साथ कोलैबोरेशन किया है ताकि ये भारत में पहला संविधान पार्क, संविधान से रिलेटेड बहुत सारी चीजें होंगी वहां पे, आपको संविधान से रिलेटेड फोटोज इमेजेस मिल जाएंगी। तो ये कौन सी सिटी में खोलने के लिए बोला है, तो ये बोला है पुणे में। इंडियन आर्मी के चीफ कौन है, मनोज पांडे है, ये भी आप लोग ध्यान देना। आज का लास्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र डे और गुजरात डे हम किस दिन मनाते हैं, क्योंकि ये एक ही दिन बने थे, ओके, तो ये हम कब मनाते हैं, इसका आंसर आप लोग मुझे कब दोगे, दोगे मुझे आप कमेंट में, और आज ही दोगे, ठीक है। ये हो गया आपका गुजरात, ये हो गया आपका महाराष्ट्र। गुजरात, अब मैं आपको बताता हूँ गुजरात ना क्वेश्चन क्या आता है सिर्फ गुजरात से। भारत की सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है, वो गुजरात है, 1100 समथिंग है। उसके बाद क्वेश्चन आता है महाराष्ट्र के कोस्टल एरियाज को हम लोग क्या बोलते हैं, तो हम लोग बोलते हैं कोंकण।
महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक के कोस्ट को हम लोग कोंकण कोस्ट कहते हैं। केरला के कोस्ट को मालाबार कोस्ट कहते हैं। आंध्र प्रदेश आधा और तमिलनाडु के कोस्ट को कोरोमंडल कहते हैं। ओके, आधा आंध्र प्रदेश और आधा उड़ीसा को हम लोग बोलते हैं नॉर्दर्न सिरकार, और उड़ीसा के कोस्ट को हम बोलते हैं उत्कल प्लेन। समझ में आ गया आपको? ये आते हैं एग्जाम में। चलो आप <clears throat> आपको एक इंपॉर्टेंट न्यूज देने वाला हूं मैं। हमारा ऑनलाइन कोर्स है SSC SuperPack, बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। Telegram ग्रुप है, वहां पे आप बात कर पाओगे। पीडीएफ है अच्छे अच्छे, मतलब जो भी एग्जाम होगा उन सभी की पीडीएफ मिलेगी आपको। रिकॉर्डेड वीडियोस है, कभी भी देखो, कितने बार भी देखो, कोई दिक्कत नहीं है। सभी सब्जेक्ट की वीडियोस मिलेंगे, मंथली टेस्ट भी होगा आपका, पीडीएफ नोट्स भी मिलेंगी आपको। ओके, तो आप अवेल कर सकते हैं, लिंक नीचे गिवन है। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड जय हिंद।